तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अपने aloevera plant के बारे में, जो कि सभी का फेवरेट है और ये aloevera plant succulent family से बिलोंग करता है। तो आज हम जानेंगे इसकी केयर के बारे में। वीडियो को ज़्यादा बोल के हम लंबा नहीं करेंगे, छोटा सा वीडियो है। टोटल मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगी कि इसके लिए आपको क्या क्या करना है। अगर आपको इतना जंगल जैसा घना aloevera चाहिए तो वीडियो को पूरा देखिएगा। एक दो पॉइंट स्किप हो जाएंगे तो आपको फिर समझ में नहीं आएगा और फिर गलती होगी तो ये प्लांट सूख भी सकता है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे aloevera के बारे में। तो aloevera में कई सारी इसकी प्रजाति होती है, यानी कि कई सारी टाइप के एलोवेराज आते हैं, मगर सभी के घरों में ये प्लांट कॉमन होता है। तो आज हम इसी की देखभाल के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सोइल के बारे में। तो सोइल इसको वेल ड्रेन चाहिए, क्योंकि ये डेजर्ट का प्लांट है तो रेत में ही उगता है, तो हमें रेत में नहीं करना, मगर हमें 30% मिट्टी, 30% रेत और 30% वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद, इस तरह से मिट्टी बना के हमें इसमें ग्रो करना है। क्योंकि ये पत्तों वाला प्लांट है और ग्रीन प्लांट है, तो इसको नाइट्रोजन की मात्रा काफ़ी चाहिए। तो इस तरह की मिट्टी में अगर हम ग्रो करेंगे तो ये दिन दुगना रात चौगुना ग्रो करेगा और इसमें साइड में से बेबी प्लांट्स भी काफ़ी सारे निकलेंगे। और हाँ, ये मैंने पूरा बड़ा बकेट में इसको ग्रो किया है, तो देखिए इसमें कई सारे बेबी प्लांट्स भी ग्रो हुए हैं। अगर आपके पास इतना बड़ा नहीं है तो आप 8 या 10 इंच में ग्रो करेंगे तो भी ये अच्छे से ग्रो करेगा। तो अब हम बात करेंगे सनलाइट के बारे में। तो सनलाइट अगर विंटर है तो आप पूरे दिन की सनलाइट इसको दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मगर समर में थोड़ा केयर करना पड़ेगा, ज़्यादा सनलाइट इसको पसंद नहीं है। अगर ज़्यादा दिन पूरे दिन की सनलाइट में रखेंगे तो ये इसकी पत्तियाँ पीली हो जाएगी। तो इसको भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फिर से ये छाँव में रख देंगे तो ये 2-3 दिन में फिर से ग्रीन हो जाएगी। मगर धूप में मत रखिएगा, अभी 2-3 घंटे की धूप है तो चलेगा, मगर इससे कम है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो देखिए, एक मैं और बताती हूँ आपको कि एक पोट में यानी कि एक गमले में आप एक प्लांट लगाएंगे तो इस तरह की बड़ी बड़ी पत्तियाँ, ब्रॉड पत्तियाँ बनेगी। अगर कई सारे प्लांट आपने ये एक गमले में लगाए हैं तो वो अच्छे से ग्रो नहीं करेंगे, मेरी तरह उसकी पत्तियाँ पतली पतली होगी। वैसे कोई दिक्कत नहीं होगी, मगर पत्तियाँ पतली होगी। तो अगर आपको मोटी मोटी पत्तियाँ चाहिए इसको तो एक गमले में एक ही प्लांट ग्रो कीजिए और सुबह की 1-2 घंटे के ही धूप दीजिए, इससे ज़्यादा धूप इसको मत दीजिए।
अब हम बात करेंगे पानी के बारे में। तो पानी इसको कम ही देना है क्योंकि ये डेजर्ट का प्लांट है, ज़्यादा पानी इसको पसंद नहीं है क्योंकि ये सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है, तो इसकी पत्तियाँ में पानी स्टोर ही होता है। तो आप क्या करेंगे कि अगर इसकी मिट्टी ड्राई हो जाती है तो ड्राई मिट्टी में आप एक दिन छोड़ के बाद में पानी देंगे, ज़्यादा ड्राई नहीं करना, यानी कि 2-3 दिन तक अगर मिट्टी ड्राई है और आपने पानी नहीं दिया तो वैसा नहीं करना। एक दिन अगर मिट्टी ड्राई आपको लगे तो दूसरे दिन पानी देना है। इस तरह से आप पानी देंगे, पानी का ध्यान रखेंगे तो ये पौधा आपके घर पे सालों साल चलेगा। अब हम बात करेंगे फर्टिलाइज़र के बारे में। तो फर्टिलाइज़र जब हम मिट्टी बनाते हैं उसी समय हमें डालना है, बाद में आपको कोई फर्टिलाइज़र डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है कि पौधा ग्रो नहीं कर रहा तो आप 2 महीने में एक बार इसको वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद डाल सकते हैं। और अब हम बात करेंगे पेस्टिसाइड या फंजीसाइड क्या देना है, तो कुछ भी नहीं देना। इस प्लांट में कोई फंगस वगैरह कुछ भी नहीं लगता, मैंने तो कभी नहीं देखा। मगर आपको अगर ऐसा लगे तो आप महीने में एक बार इसको फंजीसाइड का पानी बना के दे सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, बहुत ही आसान तरीके से ग्रो होने वाला ये पौधा है। इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। अगर मैं फ़ायदे गिनाऊंगी तो ये वीडियो लंबा हो जाएगा, जो कि आप सबको नहीं पसंद है। तो फिर इतना ही आज के लिए रखते हैं। अगर आपको इसके बारे में और कुछ डिटेल में जानना है तो कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा, हम उस पर अलग से वीडियो बनाएंगे। Bye, take care.